नमस्कार मित्रों, sanskrit darshan चैनल में आपके सभी का स्वागत है। हमने रामायण पुस्तक के सभी प्रश्नों को देख लिया है। अब हम महाभारत पुस्तक के विगत परीक्षाओं में आए हुए प्रश्नों को देखेंगे, जो कि भारत की विभिन्न परीक्षाएं होती हैं उनमें आते हैं। तो शुरू करते हैं हम। पहला प्रश्न है, महाभारत के लेखक कौन हैं? तो ये बी एच यू की ए ई टी दो हज़ार ग्यारह में आया है प्रश्न, और इस प्रश्न का आंसर है व्यास जी। सभी जानते हैं कि व्यास जी ने महाभारत की रचना की है। तो दूसरे प्रश्न पर चलते हैं। महाभारत है, या इसको ये दूसरे तरीके से बोल सकते हैं कि महाभारत क्या है। तो महाभारत क्या है? महाभारत इतिहास है। तो इसका आंसर बी हो गया, दूसरे का बी। इसको आप देख सकते हैं, संस्कृत साहित्य का इतिहास उमाशंकर शर्मा जी की बुक है, प्रश्न संख्या एक सौ सैंतालीस पर देख सकते हैं इसे। अब तीसरा प्रश्न देखिए, महाभारत कैसा ग्रंथ है? तो महाभारत एक ऐतिहासिक ग्रंथ है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। और ये भी प्रश्न TET में आया है, हरियाणा TET में दो हज़ार पंद्रह में, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब प्रश्न संख्या चार को देखते हैं। इसमें लिखा है, इतिहास पुराणाभ्याम वेदम समुपबृहयेत एतया उक्तया संबद्धा ग्रंथा। इतिहास पुराण का वेद। अब चौथा प्रश्न देखते हैं, इतिहास पुराणाभ्याम वेदम समुपबृहयेत एतया उक्तया संबद्धा ग्रंथा। यह उक्ति किससे संबंधित है? तो ये उक्ति है महाभारत से, महाभारत से संबंधित है। तो चौथे का आंसर हो गया बी। अब चौथे का आंसर हो गया बी, महाभारत से। अब चौथा प्रश्न देखते हैं, इतिहास पुराणाभ्याम वेदम समुपबृहयेत एतया उक्तया संबद्धा ग्रंथा। इस प्रश्न को दूसरे तरीके से बोला गया है, इतिहास पुराणाभ्याम वेदम समुपबृहयेत इति युक्तः कस्य वर्तते। अर्थात यह उक्ति कहाँ या किसके लिए कही गई है? तो यह युक्ति उक्ति जो है महाभारत के लिए कही गई है, तो महाभारतस्य, तो इसका आंसर हो गया बी, चौथे का आंसर बी। अब पांचवा प्रश्न देखते हैं, इनमें प्राचीनतम कौन है? तो इनमें प्राचीनतम कौन है? पांच का बी, क्योंकि महाभारत इन सभी पुस्तकों में सबसे प्राचीन है, तो इसका आंसर हो गया महाभारत, महाभारतम बी। पांचवें का आंसर बी।
छठा प्रश्न देखिए, इतिहास ग्रंथ है, इतिहास ग्रंथ क्या है? इतिहास ग्रंथ है महाभारत। तो छठे का आंसर हो गया बी। तो आगे सातवां प्रश्न देखते हैं। सातवां प्रश्न देखिए, पंचम वेद कौन सा ग्रंथ है? और इस प्रश्न को दूसरे तरीके से बोला गया है, पंचमो वेदः कहा, मतलब पांचवा वेद कौन सा है? तो महाभारत को पांचवा वेद भी कहा गया है। तो सातवें का सी आंसर हो गया। ये प्रश्न बी एच यू मैट में आया है 2008 में और A W E S T G T 2008 में भी आया है। बहुत अच्छा प्रश्न है कि पांचवा ग्रंथ किस इसे कहा जाता है, ये कौन सा है? और ये इसका स्रोत जो है संस्कृत वांग्मय का बृहद इतिहास, बलदेव उपाध्याय जी की पुस्तक है। इसकी पृष्ठ संख्या 529 पे आप देख सकते हैं। अब आठवां प्रश्न देखिए, महाभारत को जाना जाता है या महाभारत को कहा जाता है? तो महाभारत को जय संहिता कहा जाता है। तो आठवें का आंसर ए हो गया। और ये यूपी TGT में आया है 2009 और 2010 में आया है। प्रश्न अच्छा है। अब दूसरा प्रश्न देखिए, अरे वाह, आठवां प्रश्न देखते हैं, महाभारत को जाना जाता है या महाभारत को कहा जाता है? तो महाभारत को जय संहिता कहा जाता है। तो आठवें का आंसर हो गया बी। आगे देखते हैं नौवां प्रश्न, जय इति कस्य महाकाव्यस्य नामांतरम। तो इसको दूसरे तरीके से बोला गया है, जय इति कस्य नामांतरम। और तीसरे तरीके से भी बोला गया है इसे जय काव्यम इति नामना किम ज्ञायते। तो इस प्रश्न का आंसर है कि जय काव्य किस के नाम से किसको जाना जाता है, या जय किसका नाम है, या जय नाम बाद में किस नाम से जाना गया। तो महाभारत को पहले जय काव्य के नाम से जानते थे। तो नवे का आंसर बी हो गया। आगे देखते हैं दसवां प्रश्न, महाभारतस्य कः क्रमः, महाभारत का कौन सा क्रम है? तो महाभारत को प्रारंभ में जय संहिता, फिर भारतम भी बोला गया है, फिर महाभारत बोला गया है, महाभारतम। तो दसवें का आंसर हो गया ए।
आगे देखते हैं ग्यारहवां प्रश्न, महाभारतस्य प्रथमं नाम आसीत्। महाभारत का प्रथम नाम था, या इसको दूसरे तरीके से बोला गया है महाभारतस्य अपरम नाम किम। तो प्रारंभिक नाम क्या था? जय। तो इसका आंसर हो गया ए, ग्यारह का आंसर ए। अब आप बारहवें प्रश्न देखते हैं। बारहवें प्रश्न है, महाभारतस्य आलोचनात्मक संस्करणं कुतः प्रकाशितम्। महाभारत का आलोचनात्मक संस्करण कहाँ से प्रकाशित हुआ? तो कहाँ से प्रकाशित हुआ ये देखते हैं। पूनात, हाँ, मतलब पूना से महाभारत का आलोचनात्मक संस्करण प्रकाशित हुआ। तो इसका आंसर हो गया बारह का ए। तो आगे चलते हैं, तेरहवें प्रश्न देखते हैं। तेरहवें प्रश्न है, महाभारतस्य आलोचनात्मक संस्करणस्य संपादकः अस्ति। महाभारत के आलोचनात्मक संस्करण के या का संपादक है, तो संपादक कौन है? इसका है संपादक वी एस सुक्थणकर। तो इसका आंसर हो गया तेरह का डी, वी एस सुक्थणकर। हाँ, तो संस्कृत वांग्मय बृहद इतिहास तृतीय खंड बलदेव उपाध्याय जी की पुस्तक है, प्रश्न संख्या चार सौ चालीस पर आप इसे देख सकते हैं। अब प्रश्न देखते हैं चौदहवां, चौदहवां प्रश्न देखिए, चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टम गुण कर्म विभाग सह इति उक्तम। यह उक्ति या यह कहाँ कहा गया है? तो यह कहा गया है महाभारत में। तो डी आंसर हो गया इसका चौदह का डी। और ये महाभारत के खंड तीन में भीष्म पर्व में कहा गया है। प्रश्न संख्या छह सौ बहत्तर पर आप देख सकते हैं इसे। पंद्रह प्रश्न देखिए, उचित संबंध विकल्प चुनिए। तो वाल्मीकि जी ने पंचरात्रम लिखी है नहीं, पंद्रह का आंसर हो जाएगा वाल्मीकि जी की पंचरात्रम नहीं है, प्रतिसर्गा कालिदास की नहीं है, ये गलत है, और मनव मंत्रराणी भारवी की नहीं है। तो विदुर नीति जो है महाभारत में है, तो ये बी आंसर इसका सही है। तो पंद्रह का बी आंसर हो जाएगा, विदुर नीति महाभारत में दे रखी है।
विदुर जी की। अब सोलह प्रश्न देखिए, द्यूत क्रीड़ा वर्णनम कस्मिन् पर्वणि विद्यते? द्यूत क्रीड़ा का वर्णन किस पर्व में विद्यमान है या उपस्थित है? तो सोलहवां प्रश्न है, द्यूत क्रीड़ा का वर्णन के बारे में कह रही है। तो द्यूत क्रीड़ा का वर्णन है आपका सोलह का सभा पर्व में। तो सोलह का प्रश्न का आंसर है ए, सभा पर्व में द्यूत क्रीड़ा का वर्णन दे रखा है। और ये जी, जी जे गुजरात जी जे सेट दो हज़ार तेरह में प्रश्न आया है। इसे आप संस्कृत साहित्य का इतिहास उमाशंकर जी की पुस्तक में देख सकते हैं, प्रश्न संख्या एक सौ उनचास पर। सत्रहवां प्रश्न देखिए, विश्व साहित्य के इतिहास में सबसे बड़ा महाकाव्य है। विश्व साहित्य में सबसे बड़ा महाकाव्य हुआ है महाभारत। विश्व साहित्येतिहासे बृहत्तमम् इतिहास काव्यमस्ति। विश्व साहित्य में या विश्व साहित्य के इतिहास में बृहत्तम सबसे ज़्यादा बड़ा इतिहास काव्य है महाभारत, सबसे बड़ा महाकाव्य है। तो सत्रह का आंसर बी हो गया। अठारह प्रश्न देखते हैं, महाभारत में कितने श्लोक हैं या महाभारते कते श्लोकाः सन्ति? इसको तीसरे तरीके से भी बोला गया है प्रश्न को। व्यास विरचित महाभारत के श्लोकों की संख्या है तो पंचविंशति अठारह का ये लाख श्लोक हैं इसमें, तो ये अयुत श्लोका भी गलत है, पंचविंशति सहस्र श्लोका भी अशुद्ध है, लक्ष श्लोका भी गलत है, लक्ष श्लोका सही है क्योंकि एक लाख श्लोकों की ये संहिता है महाभारत। तो इसका आंसर होगा अठारह का सी। आप उन्नीसवां प्रश्न देखते हैं, सतसहस शतसाहस्री संहिता नाम किस ग्रंथ का है? या इसको एक और तरीके से बोला गया है, एनम शतसाहस्री संहिता इति ब्रुवन्ति विपश्यन्ति। इस प्रश्न को दूसरे तरीके से भी लिखा गया है, शतसहस्री इति कस्य अभिधानम अस्ति। या इसको एक और तरीके से लिखा गया है प्रश्न को, शतसाहस्री कस्य ग्रंथस्य संज्ञा। एक और तरीके से भी लिखा गया है इस प्रश्न को, शतसाहस्री संहिता इति कस्य अपरम नाम। इन सभी प्रश्नों का एक ही अर्थ है कि सात हजार शतसाहस्री मतलब एक लाख श्लोकों की संहिता का नाम क्या है या किसका नाम है? तो महाभारत को शतसहस्री संहिता बोला जाता है। तो उन्नीसवें प्रश्न का आंसर हो गया बी। ये काफ़ी परीक्षाओं में आया हुआ प्रश्न है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। देखिए ये UGC में भी आया है, तीन बार प्रश्न आया है, तीन चार बार, तीन चार बार नहीं ज़्यादा आया है ये, बारह में, चौदह में, पंद्रह में, सोलह में भी आया है और UGC seventy three D दो हज़ार पंद्रह में आया है ये, और TGT में भी आया दो हज़ार दस में। तो प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, इसे थोड़ा ध्यान से देखिए। बीसवां प्रश्न देखते हैं। महाभारतस्य श्लोकानां संख्या आसीत्। महाभारत के श्लोकों की संख्या है क्या थी? तो बीसवां प्रश्न है, महाभारत के श्लोकों की संख्या थी। तो महाभारत के श्लोकों की संख्या थी शतसहस्र। शतसहस्र मतलब सौ हजार, शतसहस्रम अर्थात एक लाख श्लोकों की संख्या है महाभारत में। तो बीस का आंसर हो गया डी। इसी तरीके से इक्कीसवां प्रश्न देखते हैं आगे। यदि अस्ति तदत् तदन्य अत्र यन्नेह अस्ति न तत् क्वचित् इति कथनेन कस्य परिचयः भवति? यूपीजीआईसी 2015 में ये प्रश्न आया है। अभी इस प्रश्न को दूसरे तरीके से दूसरा भी है, दो प्रश्न हैं एक ही तरीके के। धर्मे च अर्थे च कामे च मोक्षे च भरत ऋषि यदि अस्ति तदन्यत्र यत् इह अस्ति न तत् क्वचित् कस्य परिचयः उक्तः? यह उक्ति किसके परिचय के लिए कहा गई है या किसका परिचय देती है? तो यह उक्ति महाभारतस्य, महाभारत का परिचय देती है। इक्कीस का आंसर हो गया बी। अब तेईसवां प्रश्न देखिए, महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला? तो अठारह दिनों तक चला है ये युद्ध। तो बाईस का आंसर हो गया ए, अठारह दिन। अब तेईसवां प्रश्न देखिए, व्यास प्रणीत महाभारत में कितने पर्व हैं?
ये प्रश्न है, व्यास प्रणीत महाभारत में कितने पर्व हैं या महाभारते पर्वाणि कति? ये और कई तरीके से लिखा गया है। ये महाभारतस्य विभाजने पर्वणां संख्या अस्ति। महाभारतस्य कथा कति पर्वसु विभक्ता अस्ति? महाभारते कति पर्वाणि सन्ति? ये पांच तरीके से बोला गया है एक ही प्रश्न को, अर्थात महाभारत में कितने पर्व हैं? तो महाभारत में अठारह अष्टादश अठारह पर्व हैं। तो तेईस का आंसर ए हो गया, अष्टादश पर्व हैं। अब चौबीसवां प्रश्न देखते हैं। चौबीसवां प्रश्न है, महाभारतस्य विषय वस्तु विभाजनम वर्तते, अर्थात महाभारत का विषय वस्तु में विभाजन है, किस प्रकार के विषय विषय वस्तु में विभाजन है? या दूसरा तरीका इस प्रश्न पूछा गया है, महाभारतम विभक्तम अस्ति, महाभारत विभक्त है, अर्थात किस प्रकार विभक्त किया गया है महाभारत को? तो पर्वसु, पर्वों में। चौबीस का आंसर हो गया डी, अर्थात महाभारत पर्वों में विभक्त है। दूसरा प्रश्न है, पच्चीसवां प्रश्न देखिए आगे, महाभारतस्य द्वितीयं पर्व किम? महाभारत का द्वितीय पर्व कौन सा है? तो महाभारत का द्वितीय पर्व सभा पर्व है। पच्चीस का बी आंसर हो गया। इसी प्रकार आगे चलते हैं, छब्बीसवां प्रश्न देखते हैं। महाभारतस्य अष्टादशसु पर्वसु इदं द्वादशतम भवन द्वादशतम भवति। छब्बीस का प्रश्न है, भारत महाभारत के अठारह पर्वों में से बारहवां पर्व कौन सा है? शांति पर्व बारहवां पर्व है। तो छब्बीस का आंसर सी हो गया, शांति पर्व। आगे देखिए सत्ताईसवां प्रश्न, महाभारतस्य तृतीयं पर्व किम उच्यते? महाभारत का तृतीय पर्व क्या बोला जाता है या क्या उच्चारित किया जाता है? तो वन पर्व महाभारत का तृतीय पर्व बोला जाता है। तो सत्ताईस का प्रश्न का आंसर है डी, वन पर्व।
अब अट्ठाईसवां प्रश्न देखिए, महाभारत में पर्व है। महाभारत में कौन सा पर्व है इसमें से? तो ये चार पर्व दे रखे हैं। अट्ठाईस का इसमें आरण्यक पर्व नहीं है, आश्रमवासिक पर्व है, तो अट्ठाईस का बी हो गया। तो आगे चलते हैं उनतीसवें प्रश्न पर। उनतीसवां प्रश्न है, महाभारत का दूसरा नाम है। महाभारत का दूसरा नाम शतसहस्री, सौ हजार संहिता बोला गया है, तो इसका शतसहस्री नाम है। उनतीसवें प्रश्न का आंसर हो गया ए। तीसरा प्रश्न देखिए, एषु किम पर्व महाभारते नास्ति। इनमें से कौन सा पर्व महाभारत में नहीं है? तो इसमें ये दे रखे हैं, चार पर्व दे रखे हैं, द्रोण पर्व है, भीष्म पर्व है, युधिष्ठिर पर्व है और शल्य पर्व है। तो तीस का आंसर हो गया सी। तीस का आंसर हो गया सी, युधिष्ठिर पर्व महाभारत में नहीं है। इकतीसवां प्रश्न देखते हैं, महाभारत आश्रितम ना भवति। महाभारत पर आश्रित नहीं है कौन सा? इस यहाँ पे बहुत सारे ग्रंथ दे रखे हैं, चार ग्रंथ दे रखे हैं, चार ग्रंथों में से कौन सा महाभारत पर आश्रित नहीं है? तो पहला है वेणी संहारम, दूसरा है दूतवाक्यम, तीसरा है मध्यम व्यायोगः और चौथा है अभिषेक नाटकम। तो वेणी संहारम तो इस महाभारत से ही लिया गया है वेणी संहारम, और दूतवाक्यम भी महाभारत का ही है, और ये आपका मध्यम व्यायोगः ये भी उसी का ही है। तो अभिषेक नाटकम ये महाभारत पर आश्रित नहीं है। तो इकतीस का आंसर हो गया डी। बत्तीसवां प्रश्न देखते हैं, अष्ट सहस्र श्लोकात्मकस्य महाभारतस्य नाम किम? आठ हजार श्लोकों का भारत का नाम क्या? तो बत्तीसवें प्रश्न का आंसर है सी।
अष्टसहस्र श्लोकात्मकस्य भारतस्य नाम जयः। तो सी आंसर हो गया। आगे देखते हैं प्रश्न संख्या तैतीस। महाभारतस्य बृहत्तमं पर्व अस्ति। महाभारत का सबसे बड़ा पर्व है। तो महाभारत का सबसे बड़ा पर्व है शांति पर्व। ये बहुत विस्तृत पर्व है, इसलिए क्योंकि इसमें बहुत सारी वर्णन ज़्यादा दे रखा है। इसी तरीके से आगे चलते हैं चौंतीसवें प्रश्न पर। महाभारते राधिका पुत्रः कः कथयते? तो कर्ण को राधिका पुत्र कहा गया है, तो बस चौंतीस का सी आंसर हो गया। पैंतीसवें प्रश्न को देखते हैं। महाभारतस्य मौलिक रूपम आसीत्। महाभारत का मौलिक रूप था। पैंतीस का आंसर है ए, जय नामना। महाभारत का जय नाम था पहले। छत्तीसवां प्रश्न देखिए। महाभारते उद्योग पर्व। महाभारत में उद्योग पर्व है। कौन सा पर्व है उद्योग? कौन से नंबर का श्लोक आ, पर्व आता है उद्योग? तो छत्तीस का है बी। पांचवा जो पर्व बोला गया है वो उद्योग पर्व बोला गया है महाभारत में। तो छत्तीस का आंसर हो गया बी। सैंतीसवां प्रश्न देखते हैं। महाभारते अंतिमं पर्व किम? महाभारते अंतिमं पर्व किम? महाभारत में अंतिम पर्व कौन सा है? तो महा सैंतीसवें प्रश्न का आंसर हो गया बी, स्वर्ग आरोहणम पर्व। स्वर्ग आरोहणम पर्व अंतिम पर्व है, तो सैंतीस का आंसर हो गया बी। इसी प्रकार से आगे चलते हैं अड़तीसवें प्रश्न पर। भगवत गीता किस ग्रंथ का भाग है? तो भगवत गीता महाभारत के ग्रंथ का भाग है एक। तो अड़तीस का प्रश्न का आंसर है ए, और ये बहुत ही मुख्य प्रश्न है, UGC में आया हुआ है। इसी प्रकार उनतालीसवां प्रश्न देखते हैं। महाभारत में शांति पर्व है। ये अर्थात प्रश्न इधर रखा है कि शांति पर्व है, तो शांति पर्व कहाँ किसमें है? तो महाभारत में है। तो उनतालीसवें प्रश्न का आंसर है बी, महाभारत में। इसी प्रकार आगे चलते हैं, चालीसवां प्रश्न देखते हैं।